हाय फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि whatsapp status सेटिंग कितने प्रकार की होती है और whatsapp status सेटिंग कैसे किया जाता है। तो फ्रेंड्स क्या होता है, कभी-कभी जैसे हम अपने स्टेटस को किसी एक को दिखाना चाहते हैं और कभी-कभी क्या होता है हम किसी एक को नहीं दिखाना चाहते हैं, बाकी सभी को दिखाना चाहते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम सारी सेटिंग आपको बताएंगे, आपको वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहना है। तो अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको चले जाना है अपने whatsapp में। whatsapp में जाने के बाद आपको यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको चले जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद देखिए यहाँ पर आपको फिर से चले जाना है प्राइवेसी में। प्राइवेसी में जाने के बाद फिर से आपको देखिए यहाँ पर स्टेटस पर चले जाना है। स्टेटस पर जाने के बाद देखिए यहाँ पर जो पहला नंबर है माई कंटेंट, अगर आप इस पर सिलेक्ट करके रखेंगे तो आपके फ़ोन में जितने नंबर सेव रहेंगे वो आपका स्टेटस देख पाएंगे और कोई नहीं देख पाएगा, अगर आप पहले नंबर पर टिक करके रखेंगे उसके बाद। और अगर आप दूसरे नंबर पर देखिए, जैसे यहाँ पर माई एक्सेप्ट, यहाँ पर माई कंटेंट एक्सेप्ट का ऑप्शन है, यहाँ पर अगर आप क्लिक करके रखेंगे तो यहाँ पर आप जिसको सिलेक्ट करेंगे देखिए रेड हो जा रहा है, यानी कि यहाँ पर आप जितने लोगों को सिलेक्ट कर देंगे वो लोग आपका स्टेटस नहीं देख पाएंगे, बाकी सभी लोग आपका स्टेटस देख सकते हैं। देख लीजिए ये दूसरी सेटिंग हो गई। और यहाँ से जो तीसरी सेटिंग है ओनली शेयर विथ, अगर आप यहाँ से क्लिक करके आप जितने लोगों को सिलेक्ट करके रखेंगे वो उतने लोग आपका स्टेटस देख सकते हैं, बाकी कोई नहीं देख पाएगा। जैसे यहाँ पर देखिए हम तीन लोगों को सिलेक्ट किए हैं तो हमारा स्टेटस जो हम whatsapp पर स्टेटस लगाएंगे वो सिर्फ तीन ही लोगों को दिखेगा, बाकी किसी को हमारा स्टेटस नहीं दिखेगा। देख लीजिए, तो आप बहुत ही आसानी से समझ ही गए होंगे। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार आप भी अपने whatsapp status सेटिंग को बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।